कितने रंग दिखाती हैं कितने खुल्ल खिलाती हैं हमको ये हर हाल में हसना सिखाती है हस कर यसान कीजिए जिन्दगी की राद दिल से कहिए हाँ दिल से कहिए दिल से कहिए वहाँ वहाँ जिन्दगी वाँ ओम शांती इंसान हर जगे जनम लेते हैं इंसानियत कहीं कहीं जनम लेती है जिन लोगों में इंसानियत होती है वो बहुत थोड़े होते हैं इंसानियत अर्थाथ जिनमें दिव्य गुण होते हैं मुल्य होते हैं इंसान कितना ही बड़ा क्यों ना हो उसकी कदर हमेशा उसके गुणों से होती है कोई भी उम्र से बड़ा या छूटा नहीं होता गुणों से बड़ा होता है उम्र से जीवन नहीं बनता उमंग से जीवन बनता है एक बहुत ही सुन्दर दिव्य गुन है जो हमारे जीवन को वहवा बना सकता है और वो है नम्रता से चलना अभीमान को त्याग देना जहां अभीमान है कभी खुशी नहीं हो सकती अभीमान और खुशी का जबर्दस्त वेर है तो सुक्ष्म में भी किसी भी चीज़ का अभीमान है तो हमें त्याग देना है कईयों में बुद्धी का अभीमान कईयों में अपनी योग्यताओं का अभीमान कईयों में अपनी उहदे का अभीमान ये सुक्ष्म अभीमान व्यक्ति को कभी खुश नहीं रहने देता वावा नहीं रहने देता और जब हम अभीमान में होते हैं तो मैं लगता हैं मैं क्यों जुकूं मैं ही क्यों दूसरा क्यों नहीं बहुत बार में सूचती हूँ कि हम इंसान होकर इंसान की जिंदिगी नहीं बच्चा पाते पर छोटे होते फोर्थ फिफ्थ स्टैंडर्ड में मैंने एक चूटी सी कहानी पड़ी थी मुझे बहुत अच्छी लगी आज भी मुझे याद है और वो इस तरह से थी किक छोटा सा ब्रिज था और उसके उपर से एक समय में एक ही जीव जा सकता था एक बकरी इधर से आ रहे थी एक बकरी इधर से आ रहे थी अगर वो दोनों ही निकलती है तो वो उसके अंदर गिर जाएंगी डूब जाएंगी और मर जाएंगी इस बकरी ने जब देखा सामने से कोई आ रहा है तो ये बक्री लेट गई जब ये लेट गई तो ये चली गई जब इधर वाली चली गई तो जो लेटी हुई थी वो भी उठकर चल पड़ी उन बक्रियों ने एक दूसरे की जान बचाई आज हम इंसान होकर सोचते हैं मैं ही क्यों चुकूँ क्या परिवार बचाने के लिए हम एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करते हुए अंडरस्टैंड करते हुए मोल्ड होने का गुन नहीं अपना सकते मोल्ड वो ही हो सकता है जो रियल गोल्ड होता है जो रियल गोल्ड होता है वो mold हो जाता है तो हमें भी अपनी परिवार की सुरक्षा के लिए वहवा सिंदगी के लिए कहीं पर mold हो जाना है जुक जाना है कहीं understand करना है लेकिन एक दूसरे के साथ टकराना नहीं है Be an expert driver जो अच्छे चालक होते है वो अपनी गाड़ी की टकर कहीं नहीं लगने देते है पहाडी एरिया में भी जब वो जाते है कभी वो fast करते है कभी गाड़ी को slow करते है कहीं रुक भी जाते है मगर टकराते नहीं लेकिन हम सब एक दूसरे के साथ बहुत टकराते हैं क्योंकि विचार मेल नहीं खाते और हमें लगता मैं ही राइट हूँ जैसे हम सोचते मैं राइट हूँ सामने वला भी यही बात सोचता है मैं राइट हूँ, मेरी बुद्धी बहुत अच्छी है और ये राइट राइट की लड़ाई बहुत ज़्यादा हो गई है और उसके लिए हमें अभी मान का त्याग करना होगा याद रखना है जुकता वो ही है जिसमें जान होती है अकड़े रहना मुर्दे की पहचान होती है ध्यान से समझेंगे जुकता वो ही है जिसमें जान होती है अकड़े रहना मुर्दे की पहचान होती है हमें परिवारों को बचाने के लिए अपने घर के वातवरण को अच्छा बनाने के लिए कहीं पर भी अभिमान में नहीं आना बलकि स्वमान में रहना है किसी की कोई बात अच्छी नहीं लगी तो अपने आप से पूछिए मुझे कहां लगा है यह तो सरफ वाक प्रहार था बात को जाने दो लेट गो कर दो लेकिन खुशी से जीना है बातों को पकड करके नहीं रखना है यह होल्डिंग नेचर जिसमें जितनी ज्यादा है वो उतना परिशान रहता है यह जिद जैसा मैं कहूं वैसा ही होना चाहिए मैं ही इस परिवार को संभाल रहा हूं मैं ही कर रहा हूं कोई और होता तो नहीं हो सकता था आदी आदी यह विचार हमारे अभिमान को बहुत बढ़ाते है आज से हम अभिमान की बचाए स्वमान में रहेंगे और एक दूसरे को सम्मान देंगे वहवा जिंदगी का ये बहुत सुन्दर मंत्र है कि मैं स्वमान में रहूं अभिमान का त्याग कर दूं बहुत सुन्दर स्वमान है कि मैं प्रभू का बच्चा हूं प्रभु ने मुझे इस संसार में विशेश कारे करने के लिए भेजा है और जिनके साथ में हूँ ये सब भी विशेश आत्माई है प्रभु पसंद आत्माई है आज से वावा जिंदगी के लिए हम खुद को चेक करेंगे अपने अभिमान को चेक करेंगे और उसे सच्चे दिल से कह देंगे, स्वाहा, सच्चे दिल से स्वाहा करेंगे तो ही हम सदा वहवा रह सकते हैं, आब सदा स्वमान में रहें, प्रशन रहें, वहावा रहें, ओम शांती कितने रंग दिखाती है कितने गुल खिलाती है कितने रंग दिखाती है कितने गुल खिलाती है हमको ये हर हाल में हस न सिखाती है हस कर यसान कीजिए जिन्दगी की राद दिल से कहिए हाँ दिल से कहिए दिल से कहिए वहाँ वहाँ जिन्दगी वाद वहाँ जिन्दगी वाद